नमस्कार my dear young friends of class twelve informatics practices. यहाँ पे आपके लिए मैं लेकर के आया हूँ एक प्रैक्टिकल का टेस्ट पेपर, प्रैक्टिस पेपर, जिसको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसका सॉल्यूशन भी मैंने इसके साथ अटैच कर दिया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Myself Sanjay Parmar, I welcome you all on my channel tutorial A I C S I P. Video शुरू करने से पहले अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं, आप मेरा फेस पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन आइकन भी प्रेस कर ले। आपको आपके कंटेंट जो है क्लास ट्वेल्व के सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज मेरे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो देखने के बाद उसको देख सकते हैं और लर्न कर सकते हैं। और आपके जो डाउट्स है मुझे कमेंट करके आप बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करूंगा प्रैक्टिकल पेपर की। तो जो प्रैक्टिकल पेपर है उसका जो पैटर्न है वो इस प्रकार रहेगा। सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपको एट मार्क्स में यहाँ पे पांडास और मैटप्लॉटलिब इसके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसमें पांडास में मैंने दो क्वेश्चन लिए हैं, एक क्वेश्चन लिया है सीरीज का और दूसरा क्वेश्चन लिया है डेटा फ्रेम का। ये सैंपल के लिए है, आपको सिर्फ सीरीज भी पूछा जा सकता है या पांडास में से सिर्फ डेटा फ्रेम भी पूछ सकते हैं। तो जो आपके टीचर के ऊपर डिपेंड है, जो भी एक्सटर्नल और इंटरनल एग्जामिनर दोनों मिल करके जो भी डिसाइड करेंगे उसके हिसाब से पेपर वहां पे बनेगा। तो ये एक प्रैक्टिस पेपर मैंने अपने हिसाब से बनाया है जिसमें मैंने तीनों इंक्लूड किया है। एक पांडास इंक्लूड किया है, डेटा फ्रेम इंक्लूड किया है और मैटप्लॉटलिब इंक्लूड किया है पाइथन के लिए। और माई एस क्यू एल के लिए जो अपना सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो कंटेंट है उसके क्वेश्चंस मैंने रखे हैं क्रिएट टेबल और क्वेरीज के। तो चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चंस हैं और आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। इसका सॉल्यूशन भी मैंने अटैच कर दिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये पेपर है इसका, ये तो यहाँ पे जो भी फॉर्मेट होगा वो हेडर में आ जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पे ये लिया है, स्टूडेंट्स के मार्क्स एंटर करके, दस स्टूडेंट्स के मार्क्स एंटर करके तीन मार्क्स का ग्रेस देना है जिनके मार्क्स तैंतीस से लेस आते हैं, तीस से तैंतीस के बीच में। तो जिनका भी मार्क्स इतना होगा इनको तीन मार्क्स तक का ग्रेस देना है। तो अगर तीस है तो इनको तीन मिलेगा, इकतीस है उनको दो मिलेगा, बत्तीस है उसको एक मिलेगा। तो इस प्रकार का प्रोग्राम यहाँ पे रखा है सबसे पहला सीरीज का। इसके बाद दूसरा है डेटा फ्रेम दिया है, कोई बुक का यहाँ पे मैंने पूरा टेबल बना करके दिया है और इसी डेटा को हमें डेटा फ्रेम में क्रिएट करके वहां पे पाइथन में शो करना है। इसके बाद यहाँ देखिए इस, इसके ऊपर से तीन क्वेश्चन दिए हैं और जो प्लॉट वाला है वो भी उसी के ऊपर से दिया है। तो उसी डेटा में से कुछ चीजें निकाल करके हम चार्ट पे भी शो करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन मैंने दिया था create data frame using dictionary, display books for class twelve, display the books whose price is more than two hundred fifty और प्लॉट this data on. आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दिया है, वहां जाकर के आप इसे डाउनलोड कर सकेंगे। ये वहां सॉल्यूशन भी है और एक क्वेश्चन भी है। तो question paper आपको चाहिए तो वो डाउनलोड कर सकते हैं, सॉल्यूशन भी उसके साथ साथ आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ कैसे ये सॉल्व होगा। तो सॉल्यूशन के ऊपर जाते हैं हम। यहाँ देखिए सबसे पहले सॉल्यूशन मैंने ये दिया है यहाँ पे। तो स्टूडेंट का मार्क्स है तो उसका लिस्ट यहाँ पे ले लिया पहले, फिर यहाँ पे एक लूप चला करके डेटा वैल्यू हमने इनपुट करवाई है। तो इनपुट यहाँ किया है, इनपुट एंटर the marks, उसके बाद लिस्ट में उसको अपेंड किया और उसी लिस्ट में से हमने सीरीज क्रिएट किया है S T D underscore marks. ये जो डेटा है उसको हमने एस नाम के सीरीज बना करके यहाँ पे ले लिया है। अब तीनों जो मार्क्स है, थ्री मार्क्स, उसका यहाँ पे कंडीशन डाल दिया कि अगर थर्टी टू है तो एक मार्क ऐड होगा, थर्टी वन है दो मार्क्स ऐड होंगे, थर्टी है तो तीन मार्क्स ऐड होंगे। तो इसी प्रकार से ऐड कर दिए और न्यू लिस्ट यहाँ पे प्रिंट कर दी है। तो इसी प्रकार से आप कर सकते हैं वहां पे। तो ये है इसका सॉल्यूशन और यहाँ आउटपुट भी मैंने अटैच कर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन टू है डेटा फ्रेम। तो सबसे पहले क्रिएट डेटा फ्रेम आएगा। देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ बनाया है, सॉरी डिक्शनरी यूज किया है ताकि क्वेश्चन में भी वही डाला है शायद। Yes, create a data frame using dictionary. आप डिक्शनरी से ही क्रिएट करना है ताकि क्लियर मेंशन है यहाँ पे। अगर नहीं होता तो हम लिस्ट यूज कर सकते थे। तो यहाँ डिक्शनरी मैंने बनाया है, बुक आईडी, फिर ये जो बुक आईडी यहाँ पे डाली हुई है जो टेबल में दी थी, उसी प्रकार से जो डेटा वहां दिया है वो यहाँ पे लिख दिया है हमने, डिक्शनरी जो क्रिएट करता है। अगर आपको डिक्शनरी क्रिएट करने में कोई डाउट है या आपको अच्छे से समझ में नहीं आया है, मैंने उसके वीडियो ऑलरेडी प्लेलिस्ट में बना रखे हैं, जाइए डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिलेगा, पूरा प्लेलिस्ट आप देख लीजिए, उसमें से आप कोई भी वीडियो एक्सेस कर सकते हैं, कोई भी वीडियो आप देख सकते हैं और उसको समझ सकते हैं। चलिए ये देखते हैं आगे वाला जो यहाँ पे क्वेश्चन है। तो ये इस क्वेश्चन में देखिए जो बुक्स है क्लास ट्वेल्व की, तो क्लास ट्वेल्व की बुक दिखानी तो उसके लिए सेम वही कंडीशन यहाँ लगा करके हमने इसे प्रिंट किया है। और हेडर फॉल्स, इंडेक्स फॉल्स, ये इसलिए रखा है कि जब आउटपुट हमारा दिखे तो उसमें zero one two three left side में ना आए और उसका हेडर भी वहां पे हाइड हो जाए। ये आप यहाँ नहीं लिखना चाहते तो आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे हमें ऐसा आउटपुट नहीं चाहिए, अदरवाइज क्या होता है कि वो अलाइनमेंट प्रॉपर नहीं रहता है, तो इसलिए मैंने इसको हटा दिया है। हालांकि अलाइनमेंट प्रॉपर करने का भी तरीका है पर वो मैंने यहाँ पे यूज नहीं किया है। तो यहाँ पे ऐसे सिंपल आप दिखा सकते हैं। और दूसरा, आप किसी भी तरीके से अगर कोई और लॉजिक जानते हैं और कोड जानते हैं पर आउटपुट अगर सेम मिलता है तो आप यूज कर सकते हैं। पर ये मुझे आपके लेवल से, स्टूडेंट के लेवल से इजी लगा था, इसलिए मैंने ये यहाँ पे इंप्लीमेंट किया है। अगर आप ऐसा कोई कोड जानते हैं तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइए, तो दूसरे स्टूडेंट्स को भी इसके बारे में पता चल जाएगा। चलिए नेक्स्ट अभी देखते हैं क्वेश्चन। ये आउटपुट देखिए, यहाँ पे जैसे क्लास ट्वेल्व बुक्स, वहां सीधा रिकॉर्ड आ गया, और books having price more than two hundred fifty उसका भी डायरेक्ट रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे मैंने फॉर लूप चला के उसको सेपरेट नहीं किया है, वो भी हम कर सकते हैं। उसके बाद देखिए plot book and price data on bar chart, तो बुक का जो डेटा है और प्राइस है उतना ही बार चार्ट में हमें डिस्प्ले करना है। तो यहाँ पे क्या किया मैंने, बुक्स डॉट प्लॉट, तो सीधा प्लॉट वाला जो मेथड है वो डेटा फ्रेम के ऊपर ही लगा दिया। तो ऐसे हम कर सकते हैं पाइथन में। उसके बाद एमपीपी डॉट शो, तो यहाँ पे मैथ पाई प्लॉट जो लिब का जो शॉर्ट फॉर्म है एमपीपी यूज किया है मैंने एलियास नेम, और वही यहाँ पे डॉट शो करके कर दिया, तो आपको ऐसा आउटपुट यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ देखिए MySQL का पार्ट, ये टेबल है, टेबल के ऊपर से create about table in MySQL, insert records, ये दोनों यहाँ अटैच कर दिया। आप अच्छे से जानते होंगे कैसे टेबल क्रिएट करते हैं। उसके बाद ये कुछ queries, display the details of class twelve students in descending order of their marks. तो डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए कैसे करते हैं वो पूरा एक्सप्लेनेशन कंसेप्ट वाले वीडियोस मैंने ऑलरेडी डाल दिए हैं, अगर आपने मिस किए हैं तो जाकर के देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। और कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे ये सिंपल क्वेरी मैंने लिख दी है, select star from result twenty twenty order by marks D E S C. तो डीएससी करने से डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें ये मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना ये है, display all the details of students in ascending order of name. तो यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर है, एएससी कीवर्ड लास्ट में आप यूज कर सकते हैं, नहीं करेंगे तो भी बाय डिफॉल्ट असेंडिंग ऑर्डर में ही रिकॉर्ड आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है find maximum marks of each student. तो यहाँ पे जो टोटल क्वेश्चन मैंने दिए है सेवन मार्क्स में, तो सेवन मार्क्स में सेवन क्वेरीज दी है, फर्स्ट क्रिएट, इंसर्ट, उसके बाद पांच क्वेरी सेपरेटली। तो ऐसे यहाँ पे मैंने किया है। आपके टीचर आपको जैसे पूछते हैं वैसे आपको उसके आंसर लिखने हैं और ऐसे बना करके आप रख लीजिए, क्योंकि ये भी आपके प्रैक्टिकल जो होंगे उसके साथ अगर आप आंसर लिखते हैं डायरेक्टली पेन से तो लिख भी सकते हैं, और ये जो स्क्रीनशॉट है वो भी अटैच किया जा सकता है। मैं तो अटैच करता हूं जब भी प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं, ये कोड सेम आंसर शीट में लिखवाता भी हूं और लास्ट में इसका प्रिंट आउट भी लगा देते हैं हम आंसर शीट के साथ। तो जो प्रैक्टिकल आउटपुट है कंप्यूटर का वो भी वहां चला जाता है, ये सारे स्क्रीनशॉट। तो ये एक बेस्ट प्रैक्टिस है। अगर आपके टीचर है या आप खुद टीचर है और वीडियो देख रहे हैं तो आप ये भी प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं। आउटपुट वहां पे अटैच कर लीजिए, जो भी स्टूडेंट्स के होते हैं सारे आउटपुट आप उसी स्टूडेंट की बैक साइड में अटैच कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आगे। ये देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो था अपना असेंडिंग ऑर्डर वाला, उसके बाद find maximum marks of student for each class. तो हर क्लास में से ढूंढना है, तो हर ईच वर्ड आता है या तो ग्रुप वाइज आता है, क्लास वाइज आता है, सब्जेक्ट वाइज आता है, तो ये सारी चीजें ग्रुप बाय में ही आएगी। तो यहाँ इसीलिए यूज किया है ग्रुप बाय क्लास। तो यहाँ पे क्लास आ गया और मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे दिख गए। उसके बाद सीधा है count the student class wise, display only those number who is more than ten. तो यहाँ पे पहले तो क्लास वाइज काउंट करना है, फिर वही दिखाना है जिनका डेटा दो से ज्यादा स्टूडेंट हो, जिस क्लास के स्टूडेंट्स दो से ज्यादा हो। तो यहाँ पे ऐसे टेन ट्वेल्व वही स्टूडेंट है जो दो से ज्यादा यहाँ पे दिख रहे हैं हमें। तो ये यहाँ पे तीन और यहाँ पे छह, ऐसे आउटपुट मिल गया। और लास्ट वाला जो है display unique cities from the table. तो यहाँ पे यूनिक सिटी यहाँ पे आ जाएगी टेबल में से। तो ये क्वेरी आप लिख दीजिए select distinct city from table name. तो यहाँ पे टेबल नेम था रिजल्ट ट्वेंटी ट्वेंटी। उसके बाद जो है प्रैक्टिकल रिकॉर्ड, जो आपने प्रैक्टिकल फाइल बनाई है, मैंने उसका भी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो आपको अगर वो यूज करना है तो आप देख सकते हैं। आई बटन में भी आपको वीडियो मिल जाएगा, वहां जाकर के आप देख लीजिए, तो वो प्रैक्टिकल फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक में। प्रोजेक्ट वर्क, प्रोजेक्ट वर्क जैसे आप जानते हैं बहुत ही प्रोजेक्ट वर्क के लिए लोग मतलब प्रोजेक्ट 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 करता है class twelve में कंप्यूटर साइंस और I P के लिए। तो प्रोजेक्ट वर्क जैसे आपने बनाया है वैसे आप बना सकते हैं। प्रोजेक्ट वर्क एक सिंपल चीज होता है जो आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है उसी को इंप्लीमेंट करके आपको बनाना होता है। अब आपके टीचर आपको जैसे हेल्प करते हैं उसी हिसाब से आप बना सकते हैं। उसके बाद है वाइवा वोस। तो वाइवा एक्सटर्नल एग्जामिनर लेंगे वहां पे आपको पर्सनली बुला करके, तो वहां पे तो क्या पूछेंगे और क्या नहीं वो किसी को कुछ पता नहीं होता, बट हाँ आप कंसेप्ट रेडी करके जाइए और कॉन्फिडेंटली आंसर दीजिए, सारी चीजें अच्छी हो जाती हैं। जो एग्जाम का स्ट्रेस है प्रैक्टिकल में हमें उतना स्ट्रेस लेके जाना ही नहीं है, बिल्कुल एकदम फ्री होके जाइए, कूल माइंड होके जाइए और फ्रेश होके जाइए। तो जितने फ्रेश रहेंगे, कॉन्फिडेंट रहिए, आंसर कोई भी क्वेश्चन पूछ ले उसका आंसर आपको आना चाहिए। तो सारे कंसेप्ट वाइज वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएंगे। इवन मेरा जो ब्लॉग है उस पे आपको Notes और क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, वो आप प्रिपेयर करिए, उसके ऊपर से प्रैक्टिस करिए, हंड्रेड परसेंट वो आपको बेनिफिट करेंगे। अगर आपको उससे बेनिफिट मिल रहा है तो आप मुझे कमेंट करके भी बताइए मेरी हर एक पोस्ट से आपको क्या बेनिफिट मिलता है। तो चलिए आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनी पढ़ाई का ख्याल रखें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए और अपने कमेंट जरूर करिए। चलिए मिलते हैं।